हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel world of investment trade में। आज हम बात करेंगे rakesh jhunjhunwala जी के बारे में, जो कि एक एयरलाइन चालू करने वाले हैं जिसका नाम है akasa airline. तो ये जो है अभी हाल फिलहाल में rakesh jhunjhunwala जी ने हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की और ये काफ़ी चर्चा में रहे कि क्यों मुलाकात की। तो मुझे लगता है ये बहुत बड़ा रीज़न होगा ये एयरलाइन का लॉन्च करने का, ऐसा मुझे लगता है। बट क्या होगा मुझे भी नहीं पता क्या बात हुआ होगा। बट आप देख सकते हैं यहाँ क्या है, what is Akasa low cost carrier backed by investor Rakesh Jhunjhunwala. तो rakesh jhunjhunwala जी ने एक नया एयरलाइन चालू किया है। तो आप देख सकते हैं क्या दिया है, India new low cost airline Akasa to launch in 2022। 2022 में ये लॉन्च होने वाला है और इसका नाम जैसे मैंने बताया akasa airline है। और ये जो है लो कॉस्ट रहेगा, बहुत ही an ultra low cost carrier, मतलब बहुत ही कम रेट पे रहेगा ये। और ये जो है नेक्स्ट ईयर 2022 के समर तक, मतलब गर्मियों तक ये आ जाएगा, ऐसा बोला बताया जा रहा है। तो ठीक है, अभी देखते हैं। जो rakesh jhunjhunwala जी हैं, आप सभी को पता है share market के पास बादशाह हैं या बिग बुल बोलते हैं इनको। तो उन्होंने ये akasa ब्रांड के तहत एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मिल गया है इनको मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन से, और ये अल्ट्रा लो कॉस्ट पे ये सर्विस देना चाहते हैं और ये नेक्स्ट ईयर जो है गर्मियों तक ये लॉन्च कर देंगे। अब देखिए what is akasa जो है, देखिए akasa जो है rakesh jhunjhunwala जी के द्वारा लॉन्च किया जा रहा है या ओपन किया जा रहा है ये एयरलाइन। उसमें 40% जो स्टेक है rakesh jhunjhunwala जी का रहेगा और जो इसके जो सीईओ हैं वो रहेंगे jet airways के जो है विनय दुबे जी हैं, वो इसके सीईओ रहेंगे। और एक्स एंड इंडिगो के प्रेसिडेंट आदित्य घोष जो है वो ये दोनों मिलके इसको रन करेंगे। तो काफ़ी अच्छी बात है, ये दोनों एक्सपीरियंस लोग हैं, jet airways में सीईओ रह चुके हैं और ये इंडिगो में काम कर चुके हैं आदित्य घोष जी, तो काफ़ी एक्सपीरियंस। तो ये जो है आ, दोनों एक्सपीरियंस लोग जो है इस एयरलाइन को रन करेंगे, akasa airline को। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, मैनेजमेंट लेकिन अच्छा है मतलब इसका। तो जो rakesh jhunjhunwala जी को नॉमिनी एज अ नॉमिनी रखा जाएगा और जो rakesh jhunjhunwala जी जो है करीब थर्टी फाइव मिलियन डॉलर का जो है पैसा इसमें डालेंगे और अगले चार साल में ये सत्तर प्लेन का सत्तर प्लेन लॉन्च करने जा रहे हैं। और ये जो है बहुत ही लो कॉस्ट में रखा जाएगा, आ, ये काफ़ी अच्छी बात है। और आ, ये ये इसका मेन था akasa के बारे में। अभी देखिए ये लो कॉस्ट में आएगा, आ, इसका जो मॉडल है वही काफ़ी सस्ते में लोगों को दिया जाएगा। अभी इंडिगो और स्पाइस जेट जो है ये ऑलरेडी हैं इसमें बजट सेगमेंट में है। अभी ये जो है आ, ये सीट सिलेक्शन है, फूड बेवरेजेस, ये सब सब चीज़ें जो अदर एयरलाइंस में होती हैं वो सब पूरे सभी चीज़ें देंगे, आ, जैसा कि अदर एयरलाइंस में होता है, और सब लो कॉस्ट में होगा। तो ये काफ़ी अच्छा चीज़ रहेगा इनके लिए और ये एकदम मिनिमम मिनिमम प्रॉफिट में ये एयरलाइन चलाएंगे, ऐसा इनका कहना है। तो ये काफ़ी अच्छा चीज़ है इंडियन कस्टमर्स के लिए, काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि लोग जो है वैसा ही चाहते हैं और सस्ते में मिल जाएगा लोगों को। देखिए जब jet airways और एयर इंडिया और टाटा ग्रुप जो है एग्जिट किए हैं इसे, तो एक आ, खाली सीट था या फिर बोल सकते हैं कि अभी ज़रूरत थी एयरलाइंस इंडस्ट्री में, काफ़ी कम प्लेयर हो गए थे। तो rakesh jhunjhunwala आपको पता है ये share market में बुलिश है और एविएशन सेक्टर में भी काफ़ी बुलिश है ये। तो इस कारण से ये अपना एयरलाइन चालू करने का इन्होंने सोचा और इन्होंने बोला ये काफ़ी डिमांडिंग है और इनको इसमें उतरना था, इस कारण से इसमें इन्होंने कदम रखा है। और ये अभी वैक्सीनेशन ओवर हुआ है और धीरे धीरे करके देखिएगा मोमेंटम लेगा ये फ्लाइट में ट्रैवल करने का लोगों का, तो ये उनका रीज़न है। अभी देखिए जो सबसे लार्जेस्ट जो प्लेयर है वो कौन है, इंडिगो है, और उसके बाद जो है एयर इंडिया है, स्पाइस है, गो एयर है, फिर विस्तारा है, एयर एशिया है। ठीक है, ये जो है आ, गो एयर ने अभी रिसेंटली आईपीओ का पेपर फाइल किया है और जो आ, बाकी जो प्लेयर हैं कुछ कुछ जैसे इंडिगो हैं, ये ऑलरेडी इन लोगों ने आ, पैसा उठा चुके हैं, share market में ऑलरेडी हैं। ठीक है, और आप सभी को पता होगा कि कोविड के कारण से काफ़ी जो एयरलाइंस को नुकसान हुआ है, काफ़ी लॉसेज में रहे हैं, तो वो रिकवर करने वाले स्टे, स्टेज में है। तो ये जो है काफ़ी अच्छी बात है इंडस्ट्री, एविएशन इंडस्ट्री के लिए भी और rakesh jhunjhunwala जी के लिए, और जो कस्टमर्स हैं, ये यूज़र्स हैं जो इसको यूज़ करेंगे उनके लिए भी काफ़ी अच्छी बात है। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है सभी के लिए और सभी को rakesh jhunjhunwala जी का धन्यवाद करना चाहिए क्योंकि उन्होंने काफ़ी अच्छा स्टेप लिया है लोगों के लिए भी और कंट्री के लिए भी, दोनों अच्छा चीज़ है। तो मुझे ये न्यूज़ अच्छा लगा इसलिए मैंने आपके साथ शेयर करने का सोचा।
आप चाहे तो इसमें कमेंट कर सकते हैं कमेंट में कि आपको कैसा लगा कि rakesh jhunjhunwala जी ने सही इन्वेस्टमेंट किया नहीं किया, क्योंकि उनकी थिंकिंग काफ़ी अच्छी है, वो काफ़ी अच्छे इन्वेस्टर रहे हैं, सक्सेसफुल इन्वेस्टर रहे हैं, तो उनकी थिंकिंग अच्छी है, मुझे ऐसा लगता है। आप कमेंट में बताइए कि आपको क्या लगा कि उनको सही डिसीजन है या नहीं है, या फिर आपको क्या लगता है प्राइम मिनिस्टर जी से उन्होंने क्यों मुलाकात की, या उनके कुछ और दिमाग में है, आपको कुछ और न्यूज़ पता है, या फिर आपको क्या लगता है ये एयरलाइन चलेगा नहीं लगेगा, नहीं चलेगा, या कितने रेट में इनको लॉन्च करना चाहिए, क्या फैसिलिटीज़ देने चाहिए जो बाकी एयरलाइंस में नहीं है, क्या मॉडल होना चाहिए, आपको क्या लगता है? सब कमेंट में लिखिए ताकि सभी को पता चले और मुझे भी पता चल सके। और आप चाहे तो ये वीडियो को लाइक डिसलाइक कर सकते हैं और यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसी तरीके के मैं अच्छे वीडियोस लाता रहता हूँ और share market रिलेटेड, जहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे चैनल में, जहाँ पर मैं अच्छे अच्छे वीडियोस लाता रहता हूँ, आप देख करके उससे अर्न भी कर सकते हैं और अपना एजुकेशन का लेवल भी बढ़ा सकते हैं। तो एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि जो भी न्यूज़ या फिर जो भी मैं अपने चैनल में बताता हूँ शेयर के बारे में, वो केवल education purpose के लिए, अपना खुद का दिमाग लगाएँ, खुद का सोच रखें, उसके बाद ही कोई इन्वेस्टमेंट करें या कोई न्यूज़ को समझें। आ, इसके अलावा मेरे एक Telegram Channel है जहाँ पर मैं Free के Intraday Future.